नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. इस समय पूरे देश में एक उबाल है, एक गुस्सा है, एक आक्रोश है, एक जिद है। कैसी जिद? बलात्कारियों को फांसी तक पहुंचाने की जिद। खूब सारे धार्मिक जो संस्थाएं हैं, जो सामाजिक संस्थाएं हैं, जो इस पर अपने विचार देती हैं, अपना पक्ष रखती हैं, उन समस्त संस्थाओं का एक जोश यही चल रहा है। कानून भी बने हैं, लेकिन अब कानून के अपने हैं, मैं उसमें नहीं जाऊंगा। मैं ज्योतिष पे आता हूं। ये <coughs> थोड़ा सा विषय बताने के लिए होना पड़ा हमको, एग्रेसिव होना पड़ा, क्योंकि वाकई अभी रिसेंट में जो एक घटना घटी हैदराबाद में डॉक्टर के साथ, वो मतलब उफ, मैं भी चूंकि एक पुत्री का पिता हूं तो उस भाव को समझ सकता हूं, महसूस कर सकता हूं। कहने सुनने को बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, लेकिन मूल अपनी सुरक्षा अपने हाथ, ये मूल है। इसे समझना होगा, इसे जानना होगा। जाहिर सी बात है, एक बहुत बड़ा विषय है, एक बहुत बड़ा विज्ञान है ज्योतिष, तो ज्योतिष का भी इसमें बहुत बड़ा रोल है। पंद्रह लाख लोग तो हमारे ही फॉलोवर हैं, मतलब इस विषय को समझते हैं, इस विषय का उनके जीवन में एक मिनट ही सही लेकिन कुछ योगदान तो है ही। तो ज्योतिष अपनी भूमिका किस प्रकार निभा सकता है और किस प्रकार निभा रहा है, यह समझना है। यद्यपि हमने तो जबरदस्त तरीके से इस भूमिका को निभाया है और बताया है, जबरदस्त तरीके से कई कार्यक्रम किए हैं, कई जगहों पर तो हम ट्रोल भी हो गए थे आप लोगों की, मतलब ट्रोल क्या होना, मतलब क्रिटिसाइज बहुत किया था आप लोगों ने, खींचतान किया था हमको लेकर के कि अरे ऐसे कैसे आप बोल देते हैं। हमने कुछ लक्षण बताए थे कि इन लक्षण वाले व्यक्तियों से आपको सावधान रहना है। ज्योतिष यही तो कर सकता और क्या कर सकता आप बताइए। ज्योतिष जाके हथकड़ी तो लगाएगा नहीं। ज्योतिष माने एक विज्ञान, ज्योतिषी एक संज्ञा है, ज्योतिष एक विज्ञान है, एक नाउन है, ये ये नाम है एक ज्योतिष। आप गफलत में हो, आप ज्योतिषी को भगवान बना दें तो ये आपकी मूर्खता है, हम थोड़ी ना कहेंगे। ये एक विषय है, एक विज्ञान है, बस सिंपल सी बात है। आज जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, जिस चीज को हम समझाना चाहते हैं आप लोगों को, वो मूल रूप से एक बलात्कारी को आप पहचान कैसे सकते हैं? आप कैसे समझ सकते हैं कि सामने वाला रेपिस्ट हो सकता है? आप उसके मन में आपको लेकर के गंदी भावना चल रही है, ये कैसे समझने की आवश्यकता है? बहुत ज्वलंत विषय है और आप लोगों से आग्रह भी मैं करना चाहता हूं कि घर घर हर हर जगह पहुंचाइए, इस वीडियो को वायरल करिए। रीजन है इसके पीछे कि यह भी एक तरह का आपका कंट्रीब्यूशन है, जस्ट लाइक मोमबत्ती। मोमबत्ती को मैं व्यंग्यात्मक रूप से बोल रहा हूं, मोमबत्ती जलाने से कुछ नहीं होता है। समाचार चैनल्स में भी आपने सुना होगा, न्यूज़ चैनल्स में, कि कब तक जलाएंगे मोमबत्ती। कुछ जोक भी चला था फेसबुक पर, ट्रेंड हो रहा था कि पता नहीं कौन मोमबत्ती थमा गया, नहीं तो इज्जत के लिए तो हम लंका दहन करते थे। तो सारगर्भित बात है ये, कोई मतलब ऐसी बात नहीं है। तो हमारी बहन बेटियां किस प्रकार से सुरक्षित रह सकती हैं, मैंने एक और विषय बताया था, खैर इस पर यह विषयांतर हो जाएगा, मैं इसको और किसी एंगल पर नहीं ले जाऊंगा। पहचान पर ही आते हैं और मूल रूप से पहचानने की कोशिश करते हैं, कैसे हम पहचाने कि सामने वाला रेपिस्ट है, मतलब बलपूर्वक स्त्री को प्राप्त करने वाला एक विकृत आत्मा है। मित्रों, बल ये संस्कृत की पंचमी विभक्ति है, बलात्कार, बल से किया हुआ कार्य, वो कार्य जो बल से किया जाए वो बलात्कार है। जिसमें बल लगे, शारीरिक बल लगे, वो बलात्कार है। तो बल मिलता कहां से है? सोच से। विकार कहां आया? दिमाग में, इज इक्वल टू चंद्रमा, मतलब द वेरी फर्स्ट प्लैनेट जो इसमें कंट्रीब्यूट करता है, इस प्रकार की सोच को जो विकसित करता है, दैट इज मून, चंद्रमा, very first planet of rapist. But वो कुछ डिग्री से प्लस माइनस होगा, वो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, बताएंगे, सूचित करेंगे। तो पहला ग्रह हो गया चंद्रमा। स्त्री के विषय में इस प्रकार का भाव, <clears throat> सॉरी, या पुरुष के विषय में ऐसा भाव जो भी हो, सेक्स से संबंध जुड़ गया तो शनि, गुप्त कार्य, पब्लिकली बलात्कार नहीं होता, पब्लिकली सेक्स नहीं होता, ये गुप्त होता है। That means Saturn, that means Shani, that means गुप्तांग, that means अष्टम भाव। यही हुआ ना उसका मतलब, अष्टम भाव ही तो है रहस्य का, गुप्तता का, गुप्तांगों का अष्टम भाव। शनि, चंद्रमा, दो चीजें आ गए। और निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत चूंकि महिला के प्रति ही होता है तो शुक्र, ऑब्वियसली शुक्र। और <clears throat> राहु, जो एक अननेचुरल पाथ की तरफ, रास्ते की तरफ लेकर जा रहा है राहु। टोटल प्लैनेट्स हो गए, चंद्रमा हो गया, शनि हो गया, शुक्र हो गया और राहु हो गया, चार प्लैनेट। बट अभी एक बचा था, उसे मैंने लास्ट में रखा है क्योंकि मेरा अपना विचार, हालांकि मैंने इस पे विशद अध्ययन किया आप लोगों के तक कार्यक्रम को लाने से पहले, औरों की राय भी पढ़ा, तो बहुतों ने मंगल का नाम लिया है। मैं मंगल को साइड में कर रहा हूं। मंगल ऐसा नहीं है, बजरंग बली ऐसे नहीं है। अरे वो तो लंगोट बांधने के लिए जाने जाते हैं, वो तो अखाड़ों में पूजे जाते हैं। तो मेरा मन नहीं किया कि मंगल को लेके आऊं। आप लोग तर्क दे सकते हैं कि चंद्रमा की भी सकारात्मक प्रभाव, शुक्र के भी सकारात्मक नहीं, सकारात्मक होगा तो वहां नहीं जाएगा। हां, मंगल एक जगह उपस्थित होते हैं, वो बेहद अनिवार्य है वहां पर मंगल की उपस्थिति, और वो है चरमोत्कर्ष, मतलब सेक्स की पूर्णाहुति। वहां पर मंगल का रोल आता है, वहां पर मंगल का पौरुषात्मक रोल आता है। वो बहुत आ, छोटा और बहुत अलग पार्ट है, लास्ट है। विचार सबसे मेन था जहां पर मूल में चंद्रमा आया, विचार सबसे मेन था। चंद्रमा के बाद बाकी प्लैनेट्स वहां पर अपना अपना अस्तित्व अपने अपने जगह पर रोल निभाते चले गए और लास्ट में मंगल का आया। वो मंगल की मजबूरी है, मंगल की व्यवस्था है। मंगल का प्रत्यक्ष role as per my research In the case of rape there is nothing. मंगल का कोई रोल नहीं है, कुछ भी नहीं है। जिसने भी लिखा है मंगल के विषय में, बहुत सारा आप अगर ज्योतिष शास्त्र में रुचि रखते हैं और आपका मन करता है कि ज्योतिष के इस पार्ट को आप टच करें जिसको आज मैं टच कर रहा हूं, तो आपको बहुतों के लेख में मंगल का रोल मिलेगा, मंगल प्राप्त होगा उसमें कि मंगल है, और मंगल की वजह से ही, क्योंकि बल को लोगों ने जोड़ दिया, लेकिन आपने ये नहीं सोचा कि ये बल किस प्रकार का बल है। <clears throat> ये मल्ल युद्ध का बल थोड़ी है। एक स्त्री के मान का मर्दन करना, ये कोई यहां पर मंगल नहीं है यार, यहां मंगल है ही नहीं। हाँ, गोली चलाना हो तो मंगल का रोल आएगा, क्योंकि आग्नेयास्त्र है, वहां पर मंगल का एक अलग रोल है जो बारूद को जलाता है, वहां आग के रूप में मंगल का रोल आ सकता है। बाकी मूल यहां मंगल नहीं, यहां मल्ल युद्ध थोड़ी हो रहा है। स्त्री खुद को बचाने के लिए छटपटाती है, वो विषय अलग है। वो छटपटाहट में मंगल थोड़ी, वो छटपटाहट में उसको पकड़ना वो मंगल थोड़ी ना है, मंगल नहीं है। अगर कोई आदमी बचाने के लिए कूद पड़े उस दौरान, उस स्त्री को, उस कन्या को बचाने के लिए, ये आया मंगल, ये लीजिए आए पवन सूत्र हनुमान की जय, बजरंगबली का प्रवेश यहां है। अगर कोई बचाने के लिए पिल पड़े तो ग्रहीय हमने आपको मूल बताया चंद्रमा, सेकेंड नंबर मैंने बताया आपको शनि, थर्ड नंबर मैंने बताया आपको शुक्र। ये मूल प्लैनेट है, चंद्र, शनि, शुक्र, ये मूल प्लैनेट है। और राहु, राहु का रोल जिस प्रकार से इसमें है वो <clears throat> विचारों में आग लगाना, जैसे एक रॉकेट है, एक रॉकेट है, <laughs> राहु आके माचिस लगा दी, ये राहु है। विचारों में आग लगाना। एक के दिमाग में आया, बगल में दोस्त खड़ा, अरे यार तुमने जो कहा वो तो मैं सोच रहा था, मतलब उसको आग लगा दी। अब ग्यारह बन गए, एक और एक ग्यारह बन गए। तो राहु का रोल मायावी तरीके से होता है, इसमें दो राय नहीं है। लक्षण पर अब हम आते हैं। अब ये यही यही ग्रह द्वितीय से, पंचम से, अष्टम और द्वादश से संबंध बना ले मैंने वैसे भी बहुत बार बताया प्रकारांतर से कि किसी भी मर्द की कुंडली में राहु मंगल शुक्र एक साथ बैठे हो, कभी जिंदगी में आप ऐसी कन्या को, मतलब ऐसे पुरुष को कन्या मत दीजिए, भले ही 36 में 36 गुण मिलते हो। पुरुष के चरित्र को आंकलन करना, आंकना, ये बहुत टेढ़ा काम है। मतलब ये हर किसी के बस का नहीं, हर कोई नहीं आंक सकता कि पुरुष का चरित्र क्या है। गुण मिलाकर कैसे चरित्र आंक सकता है कोई, मतलब जस्ट रेडिकुलस, इससे बुरा कुछ हो ही नहीं सकता है। गुण तो ये नहीं बताएगा कि साला जो कुंडली मिला रहे हो वो जिंदा है कि मर गया है। हाँ, एक मरे हुए आदमी की कुंडली ले जाओ पंडित जी के पास जो मर गया हो, और अपनी बेटी या बहन की कुंडली ले जाओ साथ में, पंडित जी कहेंगे बत्तीस गुण मिल रहा ब्याह कर दो। उस ससुरा क्या जानेगा कि जो है जिंदा है मर गया है, जाना जाता है, ये भी पता चल सकता है। ये भी पता चल सकता है कि कुंडली स्त्री की है या पुरुष की है, ये भी पता चल सकता है कि कुंडली जीवित है या मृत है, ये भी एक कैलकुलेशन है। तो <clears throat> लक्षण पर अब हम जल्दी से आते हैं और इस चीज़ को आप लोग सब तक पहुंचाइएगा, समझिएगा ज्योतिष को। मैं कोशिश करूंगा कि उन तस्वीरों को भी मैं दिखाऊं इस समय जो मीडिया में छाए हुए हैं, जो रेपिस्ट पकड़े गए हैं, निर्भया का केस था या पीछे का जितने भी केस रहे हैं, आप देखेंगे तो लक्षण जो शारीरिक हम बताने जा रहे हैं बहुत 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 मैच करेगा। सबसे पहली चीज, ऐसे व्यक्ति का मुंह थोड़ा लंबा टाइप का होगा, लंबा मुंह होगा, गोल रेयर होगा, ध्यान दीजिएगा, गोल रेयर होगा। मतलब ये जनरल चीज बता रहे हैं, ये लक्षण को आप एज it is ना मान लीजिए जितने लंबे मुंह वाले सब रेपिस्ट हैं, प्लीज ऐसे नहीं, आप लक्षण समझ लीजिए। अगर बाकी एक्टिविटीज से आपको सस्पेक्टेड कोई लग रहा है और Santosh Santoshi का बताया ये लक्षण मैच कर रहा है तो 100% आपके, आपकी छठी इंद्रिय सही है, आप संभालिए, सामने वाले का इंटेंशन ठीक नहीं है। बस मेरा इस कार्यक्रम का उद्देश्य इतना मात्र है। और माँ भगवती की कृपा से आप लोग कमेंट्स में लिखते हैं, अगर एक भी गुड़िया हमारी बच गई हमारे किसी भी बताए हुए चीज़ से, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे लिए। और मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे इस ज्योतिष विज्ञान और संकेत शास्त्र, शकुन शास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र को बनाने वाले ऋषियों और महात्माओं का, जिन्होंने अपने अतीन्द्रिय ज्ञान के शोधों से हम सब तक के, हम लोगों के जीन में, हम लोगों के ब्लड में इस दिव्य ज्ञान को भेजा और हम आप लोग तक पहुंचा रहे हैं। तो मेरा कुछ नहीं है, सब उनका दिया हुआ है, बड़ों का आशीर्वाद है, पुण्य प्रताप है, भारतवर्ष की धरती है, यहाँ की मिट्टी है। पहला लक्षण हमने बता दिया है, इसे आप कैसे टैली करेंगे हमने बता दिया। अब हो सकता है आपके भाई बेटे पति, पुत्र किसी का ऐसा हो और आपको पता है कि उसका चरित्र कैसा है, तो अभी यही तुरंत टैली हो जाएगा, क्योंकि आप के अंदर भी तो एक औरत है, भले ही ये लक्षण आपके पुत्र से मिल रहे हैं, आपके पति से मिल रहे हैं, आपको तो उनका चरित्र बहुत अच्छे से पता है ना। तो देख लीजिएगा, हो सकता है कि ये अभी डेवलप ना हुआ हो। कुंडली में दशा अंतर्दशा बदलते कोई 24 घंटा रेपिस्ट नहीं होता है, 24 घंटा कोई रेपिस्ट नहीं होता है। वो दशा अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा सूक्ष्म प्रत्यंतर दशा प्राण दशा जब आती है और गोचर का अटैक होता है तो वो घटना घट जाती है, वो घटना घट जाती है। तो लक्षण टैली कर रहा होगा, मे भी अभी आपके सामने ऐसी कोई कृत्य कुकृत्य सामने वाले का नहीं आया है, बट अगर हमने ये लक्षण बताया तो जस्ट बी अवेयर। ठीक। नंबर दो, <clears throat> आप लोगों को पता ही है कि पूरे चेहरे पर कुछ न कुछ चोट कट पट का निशान होना निश्चित है। ये राहु है जो कि लग्न लग्नेश को प्रभावित जब करता है तो कहीं ना कहीं कट का निशान देता है और व्यक्ति राहु के प्रभाव में आ जाता है। आग से हो, चेचक से हो, एक्सीडेंट से हो, सीढ़ी से हो, बचपन में हो, जवानी में, बस उससे मतलब नहीं है कि इस वजह से ऐसे हो गया, ये लक्षण मिल गया। नंबर तीन, शनि का प्रभाव इस प्रकार से कि शरीर से गंदी वाली स्मेल हंड्रेड परसेंट। बताया हो आप लोगों को याद होगा, पहले इस तरह का लक्षण मैंने बताया था, आज एक खास संदर्भ में बता रहा हूं। <coughs> मित्रों, एक बहुत बड़ा लक्षण है और ये बड़ा सिचुएशनल है, इसे आप सब बहुत बारीकी से रीड करिएगा, समझ में आएगा। इसको किसी भी वे में प्रैक्टिकली ना समझिएगा, फैशन में ना लीजिएगा। ये एक लक्षण के अंतर्गत आता है और वो है बालों का बहुत ज़्यादा उलझा होना, चाहे करली होकर के हो या फिर फैशन में हो, किसी भी रूप में। मतलब ये आप कह सकते हैं कि अभी आप कहेंगे कि किसी ने ऐसे बाल कर लिया तो चेंज हो गया। हाँ, मानसिकता बदल जाएगी, फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है। परफ्यूम छिड़किए, ठीक, और जब तक वो फ्रेगनेंस आपके साथ है तब तक, और उस फ्रेगनेंस के बाद के अपने मूड को शार्पली माइल्यूटली ऑब्जर्व करिए, अंतर साफ आएगा। मशीनों से पकड़वाइए ना, चैलेंज है मेरा, पड़ेगा, मूड पे असर पड़ता है, विचारों पे असर पड़ता है।
पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट पड़ेगा। तो उलझे बाल भले ही फैशनेबल वे में किसी लड़के ने किया हो या फैशन में बिना कॉम के बिना मांग निकाले रहता हो, या बाल इतने करली हो कि मांग अपने ना निकले और बाल हरदम उलझे दिखें, तो मेरे मित्र ये महादूषित और पीड़ित मंगल और राहु का सबसे बड़ा लक्षण है। ऐसे व्यक्ति का आप कुंडली देखेंगे तो मंगल राहु में हंड्रेड परसेंट संबंध होगा, या गोचर में मंगल राहु की दशा अंतर्दशा चल रही होगी, कहीं ना कहीं मंगल राहु का प्रभाव आना ही आना है। मंगल राहु में दृष्टिगत संबंध, मंगल राहु में भावगत संबंध, राहु मंगल के घर मेष या वृश्चिक में बैठा हो, किसी भी वे में संबंध आना ही आना है। तो उलझे बाल, शरीर की स्मेल, चेहरे पर कट का निशान, लंबा मुंह, निकले दांत, विजुअल करेंगे तो एक राक्षस का चेहरा बनेगा। <laughs> विजुअल करेंगे तो एक राक्षस का चेहरा बनना ही बनना है। और ससुरे राक्षस होइबे करते हैं नहीं, हाँ, इतनी गंदी सोच है, दौड़ा के मारे ससुरों को। तो ये चीज आप समझिए, ये चीज आप समझिए। बचा कैसे जाएगा? पिस्टल से, मंगल से। मंगल आया, मैंने भी बताया था ना कि मंगल बचाने वाला मंगल, रेप करने वाला थोड़ी मंगल है। वहां मंगल आ ही नहीं सकता यार, ना पीड़ा में आ सकता, किसी वे में नहीं आ सकता है। मारने के दौरान आता है, जब जब अपराधी अपराध करके उस अपराध को छुपाने के निमित्त उस कन्या की, उस गुड़िया की हत्या करता है, तो उस दौरान मंगल आता है, मारक होता है, विध्वंसक होता है। वो विकृत मंगल है जो हमने कर्ली हेयर्स के थ्रू या फिर अन्य इस तरह से हमने आपको बताया है। कन्याओं को इन लक्षणों के आधार पर बचाएं। और अपील यही है कि <clears throat> mobile में पैनिक बटन, चिली स्प्रे, कुछ हथियार बच्चियों को ज़रूर दें जब भी वो घर से निकलें, ख़ास तौर पे जब दूर के लिए निकलें, अकेले निकलें या कहीं मजबूरी में रात बिरात आना जाना पड़े, तो ये कंपलसरी हो, ये मैंडेट हो, ये हर कीमत पे हो। एक दो तो पिलाएंगे साले, मिर्ची उर्ची रहेगा कुछ पेलने के लिए। और मैं तो खैर यही कहता हूँ कि अगर संभव है तो पिस्टल का लाइसेंस बनवा करके और ये आप लोग उसको गिफ्ट करिए गुड़ियाओं को।
चलाना सिखाइए आत्मरक्षा के लिए। ये एक वो निवेश है जो उसे अवलंब देगा। तो सपोर्ट करिए और सभी पुरुषों से अनुरोध है कि आप भी अपने घर में अपने अपने लड़कों पर निगाह रखें और समझ करके चलें। अगर उसके अंदर इस प्रकार की कोई भी एक्टिविटी है तो संभालें, समझाएं, काउंसलिंग करें, ले आएं, जो भी हो करने की कोशिश करें। बजरंग बली का ध्यान करके, बजरंग बाण का पाठ करके, एक लाल धागा कलावा ले करके, और जो ये बांधा जाता है कलावा, सात गांठ लगा लीजिए और अपने पास, सभी बच्चियों से अनुरोध है, लड़कियों से अनुरोध है, सात गांठ लगा करके और अपने पास रख लीजिएगा। सात बार बजरंग, सात गांठ लगाइए धागे में, हर धागे को छू करके बजरंग बाण का पाठ कर लीजिए, पूरा पाठ, मुश्किल से तीन चार मिनट लगेगा। सात चौक अट्ठाईस, आधे घंटे का काम, शुद्धि अवस्था में किसी भी मंगलवार को करके, और एक के बार करना और फिर इस धागे को अपने पर्स वर्स में रख लीजिएगा। विश्वास रखिए, विश्वास फल होता है। बहुत बहुत शुक्रिया, प्यार बनाए रखिएगा। बाईस से छब्बीस राहु अनुष्ठान जरूर करवा लीजिएगा। आगे ये भी हम <clears throat> हालांकि इस विषय को भी शोध किए थे, ला सकते हैं कि कुंडली के क्या योग होते हैं कि कोई किसी का रेप होता है, ये भी एक बहुत बड़ा सा विषय है, इस पे भी मेरा शोध पूरा है। बचाने के लिए ये भी हम कभी लाएंगे। जो बहुत सारे विषय ऐसे हैं जो अभी दबे हैं, बहुत सारे बहुत दिनों से दबे हैं, लेकिन चौबीस घंटे दिमाग में डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स हमारे चलते रहते हैं कि अब क्या करें, समय बहुत कम होता है। टीम अभी इतनी बड़ी हमारे पास है नहीं, आप लोगों से बार बार कहते हैं कि आप लोग आइए, हमें ज्वाइन करिए, आप लोग आ ही नहीं रहे। कितनी बार तो बुलाया है, दिल्ली गाज़ियाबाद हमारा ऑफिस है। चलिए ठीक है, तो प्यार बनाए रखिएगा, ऐसे ही खुश रहिए। सात आठ नौ इंदौर, चौदह पंद्रह सोलह चंडीगढ़। नमस्कार।